नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो दोस्तों आज हम आपके सामने लेके हाजिर हैं Bihar & UP SI के लिए टेस्ट नंबर सात। ठीक है, अब आप सोचते हो कि सर टेस्ट नंबर जो आप लाते थे, कट ऑफ लाते थे, उसके साथ में होमवर्क भी आता था। दोस्त तो ये होमवर्क भी साथ में लाया गया है। होमवर्क आपको टेस्ट के आखिरी में उसका डिस्कशन होगा। ठीक है, तो अभी सबसे पहले हम लोग कट ऑफ की बात करते हैं। जो टेस्ट नंबर सात होगा इसका कट ऑफ की हम बात करें तो जनरल कैटेगरीज के लिए इसका कट ऑफ रखा गया है चालीस, ईबीसी के लिए थर्टी नाइन, ओबीसी के लिए थर्टी सेवन और एससी एसटी के लिए थर्टी फोर। और जब टेस्ट खत्म होगा, टेस्ट के आखिरी में आपको आज का यानी कि सातवां वीडियो, सातवां नंबर सीरीज, टेस्ट सीरीज का सातवां वीडियो आपको आज प्राप्त होगा। जो है ना, आज जो तीन जून है, तीन जून का आपको होमवर्क वीडियो के आखिरी में दिया जाएगा। चलिए बिना देरी के फटाफट से आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए अपने प्रैक्टिस सेट के ऊपर। ये है हमारा practice set number सात Bihar & UP SI के लिए Mission Competition के द्वारा। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, थानेश्वर के वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? थानेश्वर के वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? तो ये था पुष्यभूति। सी हमारा यहाँ बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, राइट। टू नंबर देखते हैं, हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर किसका अंकन है? तो इसके पृष्ठ भाग पर जिसका अंकन है वो है शिव और पार्वती जी का। ठीक है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। हर्ष के जो सोने के सिक्के होते थे उसके पृष्ठ भाग पे शिव और पार्वती जी का अंकन मिलता था ऊपरी भाग पे। ठीक, चलिए तीन नंबर देखते हैं, वह कौन सा अकेला पाल राजा था जिसने कुछ समय के लिए कन्नौज पर आधिपत्य कर उसे नियंत्रण में लिया? तो वो जो पाल राजा था, अगर उसकी हम बात करें तो वो था धर्मपाल। डी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। फोर नंबर देखते हैं, किसने एलोरा में दस अवतार और रावण का मंदिर बनवाया? तो एलोरा में दस अवतार और रावण का मंदिर जो बनवाया था वो था दंती दुर्ग। ए हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पांच नंबर देखते हैं, कौन सा चालुक्य शहर मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो वो चालुक्य शहर जो मंदिरों का शहर कहा जाता है वो है ऐहोल। ए एब्सोल्यूट यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। छह नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है? तो त्रिमूर्ति के लिए जो गुफा विख्यात है वो है एलिफेंटा की गुफा। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। एलिफेंटा की गुफा जो है इसमें त्रिमूर्ति की, की मूर्तियां हैं, इसलिए वो गुफा इसलिए भी काफी विख्यात है। चलिए सी हमारा सही हो जाएगा। सात नंबर देखते हैं, मोढेरा का सूर्य किस राज्य में स्थित है? देखिए मोढेरा का जो सूर्य है ये स्थित है गुजरात में। बी एब्सोल्यूट हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। आठ नंबर, अंकोर वाट का विष्णु मंदिर ये कहाँ पर स्थित है? अंकोर वाट विष्णु मंदिर जो है देखिए ये है कंबोडिया में। सी हमारा यहाँ बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नौ नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रथ मंदिर सबसे छोटा है? तो सबसे छोटा रथ मंदिर की अगर हम बात करें तो वो था द्रौपदी रथ मंदिर, दुनिया का सबसे छोटा मंदिर।
ए हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए दस नंबर देखते हैं। दस नंबर, निम्नलिखित में से कौन चोल प्रशासन की विशेषता थी? तो इसमें से जो चोल प्रशासन की अगर हम विशेषता की बात करें जो थी वो थी ये ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता रखने वाला ये जो है प्रशासन था। ठीक है, यहाँ पे ग्राम प्रशासन ही सर्वोपरि था, उसी की यहाँ पे महत्ता थी, तो इसकी विशेषता यही है चोल प्रशासन की। ग्यारह नंबर, चोल युग निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध था? देखिए चोल युग की अगर हम बात करें जो ये प्रसिद्ध था जिस चीज़ के लिए, तो अगर उसकी हम बात करें तो चोल युग जो है प्रसिद्ध था अपने ग्रामीण सभाएं के लिए। बी हमारा सही हो जाएगा। बारहवां नंबर, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमा में देव आकृति प्रायः किसकी होती थी? तो देखिए ये जो आकृति बनी होती थी ये चतुर्भुज की होती थी। ठीक है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। जे देव आकृति जो होती थी वो चतुर्भुज टाइप की आकृति होती थी। तेरह नंबर, गंगा कोडाई चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की अगर हम बात करें तो ये राजेंद्र प्रथम के द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। फोर्टीन देखते हैं, किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ की थी? तो जल सेना प्रारंभ करने की अगर जो हम बात करें वो था राजराज फर्स्ट ने जल सेना स्टार्ट करी थी। सी हमारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर, उस चोल शासक का नाम बताइए जिसने श्रीलंका में उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त की। तो वो जो चोल शासक जिसने श्रीलंका में उत्तरी भाग में विजय प्राप्त की वो था राजराज फर्स्ट। ए हमारा यहाँ सही हो जाएगा। ठीक है, सोलह देख लेते हैं, चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? देखिए चालुक्य वंश का जो सबसे महान शासक था वो था पुलकेशिन सेकंड। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आज जो है तीन जून का जो होमवर्क है ये वीडियो के आखिर में डिस्कस किया जाएगा, तो वीडियो के आखिर तक आप डेफिनेटली बने रहें। तीन जून का आपको होमवर्क वीडियो के आखिरी में डिस्कस उसका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा है क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से किस वंश द्वारा प्राय महिलाओं को प्रशासन में उच्च पद प्रदान किए जाते थे? तो महिलाओं को प्रशासन में उच्च पद जो प्रदान किया जाता था वो चालुक्य वंश के द्वारा ही स्टार्ट किया गया था। देखिए इसमें मैंने फोकस करा है हमारे एंशिएंट हिस्ट्री पे भी और कुछ करंट अफेयर्स भी इसमें ऐड किया गया है। ठीक है, तो ये जो है बिल्कुल ही वाइटल क्वेश्चन आपके लिए मैं लेके आया हूँ और कट ऑफ के हिसाब से तो आप जरूर कमेंट करके अपने स्कोर बताइएगा ही बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? देखिए इनकी राजधानी की अगर हम बात करें तो ये था वातापी में। ए हमारा सही हो जाएगा। चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? तो ये थी वातापी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में हुआ है? देखिए संगम साहित्य में जिनका उल्लेख हुआ अगर उसकी हम बात करें तो वो था कदम्ब का। ए हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। संगम साहित्य में जिसका उल्लेख हुआ है वो किसका था? कदम्ब का। ए करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर हम देखते हैं, ट्वेंटी नंबर हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, संगम युद्ध में उरैरपुर किस लिए विख्यात था? तो ये जो काम के लिए उरैरपुर विख्यात था वो था देखिए कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण ये केंद्र था उरैरपुर। ठीक है, बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, इसलिए संगम युग में ये काफी फेमस था। इक्कीस, पांड्य राज की जीवन रेखा कौन सी नदी थी? पांड्यन राज की जीवन रेखा जो थी वो जो नदी थी वो देखिए वेंगी नदी थी। वेंगी नदी पे ये लोग काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट थे, तो पांड्यन राज की जीवन रेखा वेंगी नदी थी। डी करेक्ट हो जाएगा। बाईस, तृतीय संगम कहाँ हुआ था? देखिए तृतीय संगम की अगर हम बात करें उससे पहले ऑप्शन देख लें, अरिकामेडु में, उसके बाद ऑप्शन है एर्नाकुलम में, मदुरई में और तुकेरीन में। ठीक है, तो तृतीय संगम की अगर हम बात करें वो जो हुआ था वो मदुरई में हुआ था। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। तेईस देखते हैं, मीनाक्षी मंदिर ये कहाँ पे है? देखिए मीनाक्षी मंदिर जो ये है ना, ये कहाँ है? तो ये है मदुरई में। ए हमारा सही हो जाएगा। काफी फेमस भी है मीनाक्षी मंदिर, आपने नाम सुना होगा। पाल वंश का संस्थापक कौन था? देखिए पाल वंश का जो संस्थापक था वो था गोपाल। ए करेक्ट हो जाएगा यहाँ हमारा। निम्नलिखित में से किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? सोमपुर महाविहार का जो निर्माण करवाया गया था, देखिए ये करवाया गया था धर्मपाल के द्वारा। सी यहाँ हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं छब्बीस, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने करी थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की जो स्थापना करा था वो देखिए धर्मपाल ने करा था। ये बंगाल का शासक था, इसी ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी। सत्ताईस देखते हैं, गुर्जर प्रतिहार शासकों में से किसकी उपाधि आदि विराह थी? तो आदि वराह की जो उपाधि है देखिए ये मिहिर भोज को मिली हुई थी। किसको? मिहिर भोज को आदि विहार की आदि सॉरी आदि वराह की उपाधि इनको मिली हुई थी। चलिए नंबर अट्ठाईस देखते हैं, महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो ये जिसकी सभा को अलंकृत करते थे यानी सुशोभित करते थे वो थे जय सिंह सिद्धराज। सी करेक्ट हो जाएगा। तो महान जो ये जैन विद्वान हेमचंद्र थे ये इन्हीं के दरबार में रहा करते थे, जय सिंह सिद्धराज के। सी सही हो जाएगा। उनतीस, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना जो है किसने की थी? तो गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना देखिए नागभट फर्स्ट ने करी थी। ठीक है, नागभट फर्स्ट ने। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। तीस, कर्नाटक वंश का संस्थापक कौन था? देखिए कर्नाटक वंश के संस्थापक की अगर हम बात करें इसमें से तो कर्नाटक वंश का जो संस्थापक था वो था नान्यदेव। ए हमारा सही हो जाएगा। इकतीस, किस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग अभियान डिजिटल अपनाए प्रारंभ किए हैं? तो ये डिजिटल अपनाए जो ये अभियान स्टार्ट किया गया ये देखिए बैंक ऑफ पीएनबी यानी कि पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा स्टार्ट किया गया है। ठीक, चलिए बत्तीस नंबर देखते हैं, किस राज्य ने स्कूली छात्रों के लिए मुफ्त स्मार्टफोन वितरण योजना स्टार्ट की है? तो ये जो स्टार्ट योजना स्टार्ट की गई है ये पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा करी गई है। ठीक है, आपने ये पढ़ा भी था। चलिए तैंतीस नंबर देखते हैं। तैंतीस है हमारा, देखिए थर्टी थ्री, किस बैंक ने हाल ही में केसीसी समीक्षा विकल्प पेश किया है? तो केसीसी समीक्षा विकल्प जो पेश किया है उससे पहले ऑप्शन देख लेते हैं बैंकों का, तो पीएनबी है, आरबीआई है, उसके बाद बीओआई है और एसबीआई है। करेक्ट जो इसमें हो जाएगा देखिए केसीसी समीक्षा विकल्प ये एसबीआई के द्वारा लाया गया है, डी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। थर्टी फोर देखते हैं, डब्ल्यू एच ओ की हालिया रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में कितने प्रतिशत विद्यालयों में हाथ धोने की बुनियादी सुविधा का अभाव है? तो ये जो डब्ल्यू एच ओ का रिपोर्ट है इसके हिसाब से तैंतालीस परसेंट दुनिया भर में ऐसे विद्यालय हैं जिसमें हाथ धोने की बुनियादी सुविधाओं का अभाव है। थर्टी फाइव, भारत सरकार ने किस वर्ष तक शून्य सड़क मृत्यु दर का लक्ष्य रखा है? देखिए शून्य सड़क मृत्यु दर का जो लक्ष्य है तो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये जो रखा गया है ये दो हज़ार तीस तक के लिए रखा गया है। ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं छत्तीस नंबर, अमेजॉन किस शहर में ऑनलाइन फार्मेसी के माध्यम से दवाएं देना प्रारंभ करेगा? तो अमेजॉन जिस शहर में ये स्टार्ट करने जा रहा है वो है सबसे पहले बेंगलुरु। ठीक है, बेंगलुरु में अमेजॉन ये सेवा अपनी स्टार्ट कर रहा है जो कि ऑनलाइन फार्मेसी जिसको कहते हैं। तो ऑनलाइन फार्मेसी के माध्यम से ये अब ऑनलाइन दवाएं भी डिलीवर करेगा बेंगलोर में अमेजॉन। हाल ही में किस पूर्वोत्तर राज्य ने छठी अनुसूची के दर्जे की मांग की है? तो छठी अनुसूची दर्जे की जो मांग की है जिस पूर्वोत्तर राज्य ने, वो राज्य है देखिए अरुणाचल प्रदेश। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा, राइट। चलिए थर्टी एट देखते हैं, Formula one Spanish Grand Prix twenty twenty किसने जीता? देखिए ये स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी जो जीता है ये लुइस हैमिल्टन ने जीता है। ए हमारा सही हो जाएगा। थर्टी नाइन देखते हैं, अब हमारा थर्टी नाइन क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की खरीद और प्रबंधन पर राष्ट्रीय विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष कौन है? देखिए तो इस समिति के जो अध्यक्ष की अगर हम बात करें वो है वी के पाल साहब। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की खरीद और प्रबंधन में जो है राष्ट्रीय विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष वी के पाल। चलिए चालीस नंबर देखते हैं। चालीस में क्या है, किस कंपनी ने आईपीएल ट्वेंटी ट्वेंटी का टाइटल स्पॉन्सरशिप खरीदा है? तो ये जो खरीदा है देखिए ये ड्रीम इलेवन के द्वारा ये टाइटल स्पॉन्सरशिप परचेज करा गया है, है ना, ये आपने देखा होगा। चलिए फोर्टी वन देखते हैं। फोर्टी वन में है, किस राज्य ने पढ़ाई आपके मोबाइल तक योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये जो राज्य है ये है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। पढ़ाई आपके मोबाइल तक ये जो स्कीम है ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च करी गई है।
बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? देखिए बीएसएफ के जो नए महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं वो हैं श्री राकेश अस्थाना। ये हमारा यहाँ सही हो जाएगा। तैंतालीस, कौन सी कंपनी भारत का पहला धातु सूचकांक यानी बुलियन इंडेक्स बुलडेक्स लॉन्च करेगी? तो ये जो कंपनी है ये है एमसीएक्स। सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। एमसीएक्स के द्वारा बुलियन इंडेक्स यानी बुलडेक्स स्टार्ट किया जाएगा। 44 अगस्त 2020 में जारी Atal ranking of institution innovation achievement में किस संस्थान को केंद्रीय वित्त पोषित संस्थान में प्रथम स्थान मिला है? देखिए तो वो जो है स्थान अगर उसकी हम बात करें तो ऑप्शन है IIT Kharagpur, IIT Madras, IIT Bombay और आईआईटी दिल्ली। करेक्ट जो हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आईआईटी मद्रास को ये रैंक हासिल हुआ है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 45 देखते हैं, एक महिला रिपोर्ट के अनुसार, सॉरी एक हालिया रिपोर्ट के अनुसार पर्यटन में इस्तेमाल किए जाने वाले हाथियों की संख्या में शीर्ष पर कौन सा देश है? तो शीर्ष पे जो देश है वो है थाईलैंड। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 46 देखते हैं, निम्न में से किसने सुरक्षा के लिए ड्रोन आधारित निगरानी प्रणाली को स्टार्ट किया है? तो ये जो प्रणाली जो स्टार्ट किया गया है ये इंडियन रेलवेज के द्वारा स्टार्ट किया गया है। डी हमारा सही हो जाएगा। इंडियन रेलवेज ने ड्रोन आधारित निगरानी प्रणाली का शुभारंभ करा है अपनी वैगन्स की सुरक्षा के लिए। 47 देखते हैं, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा? वो शहर जो शीर्ष स्थान पर रहा वो था इंदौर। डी हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए 48 देखते हैं, डिजिटल क्वालिटी लाइफ इंडेक्स 2020 में भारत का कौन सा स्थान भारत को मिला है? तो भारत को जो रैंक मिला है वो मिला है संतावनवा। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा हमारा। 49 शगुन गिफ्ट एंड इंश्योरेंस किसने लॉन्च किया? शगुन गिफ्ट इन इंश्योरेंस, ठीक है, यानी कि जो इंश्योरेंस जो है वहीं गिफ्ट में देके आप शगुन कीजिए, ये किसने स्टार्ट किया है? देखिए ये जो स्टार्ट किया है ये आईबीआई जनरल इंश्योरेंस ने किया है। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो आज का हम अपना आखिरी क्वेश्चन भी देख लेते हैं। आखिरी हमारा क्वेश्चन जो है देखिए 50 नंबर, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के अनुसार गंगा के किनारे बसे शहरों में सबसे साफ शहर कौन सा है? तो गंगा के बस गंगा के किनारे बसे शहरों में सबसे साफ शहर की बात करें स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के हिसाब से तो वो है वाराणसी, हमारे पीएम मोदी का क्षेत्र। तो ए हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ हमने देखा टेस्ट नंबर सात का टोटल 50 क्वेश्चन। अब हम आज जो 3 जून है इसका होमवर्क भी डिस्कस कर लेते हैं। चलिए तो दोस्तों ये है हमारा 3 जून का Homework Series, ठीक है। आज हम 3 जून का अपना होमवर्क डिस्कस करेंगे। कल वीडियो नहीं आया था किन्हीं कारणों की वजह से। चलिए तो आज एंशिएंट हिस्ट्री में से हम देखेंगे महाजनपदों का उदय। देखिए भारत में कितने जनपद थे, ठीक है, बिहार, यूपी, ये मतलब ये बिहार में हमारे कितने जनपद आते थे, यूपी से रिलेटेड कितने जनपद है, तो जनपदों का सारा लिस्ट आपको देखना है और जनपद के बारे में डिटेल जो चीज़ें लिखी हुई है लूसेंट में, इसको आपको पढ़ना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
एंसेंट हिस्ट्री में से यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। लिच्छवी किस जनपद में था, ठीक है, मगध किस जनपद में आता था, ये सब आता है। तो ये आप डेफिनेटली बिल्कुल देखें अच्छे से जनपद, ठीक है, महाजनपदों का उदय और कितने जनपद थे ये सब। मॉडर्न की आज हम बात करते हैं तो मॉडर्न में देखिए कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल हमको पढ़ना है। देखिए पहले हम ये करवाए हैं, लेकिन फिर ये काफ़ी ज़्यादा लम, काफ़ी ज़्यादा लंबा ये टॉपिक है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा और काफ़ी वाइटल टॉपिक है, तो मैंने सोचा इसको थोड़ा तरीके से करवाया जाए। तो मैं फिर से इसको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। कंपनियों के अधीन गवर्नर जनरल की अगर हम बात करें तो इसमें आज हम पेज नंबर 39 और 40 देखेंगे। इसमें कुल मिला के आप दो गवर्नर जनरल्स को आज देखेंगे। आखिरी का मतलब जो पेज नंबर 40 में वॉरेन हेस्टिंग के बारे में पूरा डिटेल में और इसमें लंबा टॉपिक इसके बारे में दिया हुआ है, तो आपको पेज नंबर 40 में वॉरेन हेस्टिंग दिख जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ वॉरेन हेस्टिंग लिखा है कि वॉरेन हेस्टिंग के आगे आपको नहीं पढ़ना है, बस वॉरेन हेस्टिंग तक आपको पढ़ना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल कौन कौन थे और उनके द्वारा काम क्या किए गए थे, पॉजिटिव चीज़ें, नेगेटिव चीज़ें, सब कुछ इसमें दी हुई हैं, अच्छे से आपको पढ़ना है, ठीक है। अब बात करते हैं ज्योग्राफी की। तो ज्योग्राफी में हमने जो अगर एक तारीख की बात करें, एक तारीख को होमवर्क की, तो उसमें हमने इंटरनेशनल ज्योग्राफी से हमने देखा था, ठीक है, यानी कि इंडियन ज्योग्राफी हमने नहीं देखा था, इंटरनेशनल ज्योग्राफी देखा था, वर्ल्ड ज्योग्राफी देखा था। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी में जो हमने देखा था ब्रह्मांड हमने देखा था, ठीक है। आज हम देखेंगे फिर से हम इंडियन ज्योग्राफी के ऊपर आ रहे हैं। आज हम देखेंगे भारत की मिट्टियाँ, भारत का क्लाइमेट हमने I think देख रखा है। अब हम देखेंगे भारत की मिट्टियाँ, भारत की भारत में कितने प्रकार की मिट्टियाँ होती हैं, कौन सी मिट्टी ज़्यादा उपजाऊ होती है, कौन सी मिट्टी मैदानी एरिया में पाई जाती है, कौन सी मिट्टी पहाड़ी इलाके में पाई जाती है, कौन सी तलछटी में, ये सब आपको डिटेल में यहाँ देखना है और ध्यान से देखना है, ठीक है। तो आज आपका ज्योग्राफी हो गया भारत की मिट्टियाँ। पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी में है संघीय कार्यपालिका। तो आज हम पॉलिटी में पढ़ेंगे संघीय कार्यपालिका, ठीक है। कार्यपालिका कैसे काम करती है, सेंटर सेंटर से ये इनका कैसा रिलेशन होता है, कैसे रिलेट करते हैं, किस आर्टिकल के तहत कौन सा सारा अमेंडमेंट है, ये सब आपको संघीय कार्यपालिका के तहत देखना है ध्यान से। बायोलॉजी में अनुवांशिकी देखना है, ठीक है। अनुवांशिकी यानी हेरिडेटरी। इसमें अनुवांशिकी में बेसिकली हमें ये समझना है और अच्छे से देखना है कि मतलब जैसे जब बच्चा पैदा होता है तो उसको अपने माँ बाप से कौन कौन से गुण गुण मतलब कौन कौन से गुणसूत्र वगैरह ये सब मिलते हैं, कौन कौन सी बीमारियां मिलती हैं जो माँ माँ बाप को होते हैं, तो अनुवांशिक रूप से बच्चों में भी कौन सी बीमारी आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं, बच्चा किस हिसाब से अपने माँ बाप के हिसाब से इफेक्ट हो सकता है। तो अनुवांशिकी बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है साइंस में, बायोलॉजी में, ये आपको देखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। करंट अफेयर्स की अब हम बात कर लेते हैं। करंट अफेयर्स देखिए हमने सितंबर फर्स्ट वीक तक का कल कंप्लीट करवा दिया है। आज हम देखेंगे सितंबर सेकेंड वीक तक का, ठीक है। आपके पास जो भी प्रीवियस 2020 का मैगजीन हो करंट अफेयर्स का, आप वहां से इसको कंप्लीट कर सकते हैं। अदरवाइज कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो आप YouTube पे सर्च करें, YouTube पे बहुत से चैनल्स हैं जो करंट अफेयर्स प्रोवाइड कराते हैं। अगर आपको वीकली करंट अफेयर्स मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज मंथली करंट अफेयर बहुत से चैनल हैं जो मंथली करंट अफेयर करवाते हैं। तो आप बस वहाँ YouTube के सर्च कॉलम में ऊपर में लिखें कि सितंबर करंट अफेयर या सितंबर सेकेंड वीक करंट अफेयर, बहुत से बहुत से वीडियोस मिलेंगे। जिन महानुभाव का भी आपको वीडियो अच्छा लगे, लहजा अच्छा लगे, समझ में आए बातें, उनकी आप देखें, और बस अपना करंट अफेयर दुरुस्त करें, चाहे कहीं से भी करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज तीन जून के होमवर्क जो है इसमें बस इतना ही, और ये हमारा अभी सेट नंबर सात भी हुआ, तो उम्मीद करता हूँ आपने कट ऑफ को जरूर पार किया होगा। तो कट ऑफ कितना आया आपका कमेंट करके जरूर बताएं, और Homework Series से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो उसको भी कमेंट करके आप जरूर पूछें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.